नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज फिर मौजूद है हम एक नई कहानी के साथ, munshipremchand की कहानी परीक्षा। आइए सुनते हैं। नादिर शाह की सेना में दिल्ली के कत्ले आम कर रखा है। गलियों में खून की नदियाँ बह रही है। चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है। बाजार बंद है। दिल्ली के लोग घरों के द्वार बंद किए जान की खैर मना रहे हैं। किसी की जान सलामत नहीं है। कहीं घरों में आग लगी हुई है, कहीं बाजार लुट रहा है। कोई किसी की फरियाद नहीं सुनता। रईसों की बेगम महलों से निकाल ली जाती है और उनकी बेहुरमती की जाती है। ईरानी सिर्फ रक्त पिपासा किसी तरह नहीं बुझती। मानव हृदय की क्रूरता, कठोरता और पैशाचिकता अपना विकराल रूप धारण किए हुए। इसी समय नादिर शाह ने बादशाही महल में प्रवेश किया। दिल्ली उन दिनों भोग विलास के केंद्र बनी हुई थी। सजावट और तकल्लुफ़ के सामानों से रईसों के भवन भरे रहते थे। स्त्रियों को बनाव श्रृंगार के सिवा कोई काम न था। पुरुषों को सुख भोग के सिवा और कोई चिंता न थी। राजनीति का स्थान शेरो शायरी ने ले लिया था। समस्त प्रांतों से खींच खींच कर दिल्ली आता था और पानी की भांति बहा जाता था। वेश्याओं की चांदी थी, कहीं तीतरों के जोड़ होते थे, कहीं बटोरे और बुलबुलों की पलियाँ ठनती थी। सारा नगर विलास निद्रा में मगन था। नादिर शाह शाही महल में पहुँचा तो वहाँ का सामान देखकर उसकी आँख खुल गई। उसका जन्म दरिद्र घर में हुआ था। उसका समस्त जीवन रणभूमि में ही कटा था। भोग विलास का उसे चस्का न लगा था। कहाँ रण क्षेत्र के कष्ट और कहाँ यह सुख साम्राज्य। जिधर आँख उठती थी उधर से हटने का नाम न लेती। संध्या हो गई थी। नादिर शाह अपने सरदारों के साथ महल की सैर करता है और अपनी पसंदीदा की चीज़ों को बटोरता हुआ दीवाने खास में आकर कार चौनद पर बैठ गया। सरदारों को वहाँ से चले जाने का हुक्म दे दिया। अपने सब हथियार रख दिए और महल के दरोगा को बुलाकर हुक्म दिया, मैं शाही बेगमों का नाच देखना चाहता हूँ। तुम इसी वक्त उनको सुंदर वस्त्र भूषणों से सजाकर मेरे सामने लाओ। खबरदार, जरा भी देर न हो। मैं कोई उज्र या इनकार नहीं सुन सकता। दरोगा ने यह नादिर शाही हुक्म सुना तो होश उड़ गए। वह महिलाएँ जिन पर दृष्टि भी नहीं पड़ी, कैसे कैसे इस महफिल में आएँगी? नाचने का तो कहना ही क्या। शाही शाही बेगमों का इतना अपमान कभी न हुआ था। हाँ, नरपिशाच दिल्ली को खून के रंग से से रंग भी तेरा चित्त शांत नहीं हुआ। मगर नादिर शाह के सम्मुख एक शब्द भी जबान से निकला, अग्नि के मुख में कूदना था। सिर झुकाकर आदाग लगाया और आकर रनिवास में सब बेगमों को नादिर शाही हुक्म सुनना था।
उसके साथ ही यह इत्तला भी दे दी कि जरा भी तमल्लु हुई नादिर शाही कोई उज्र या हिला न सुनेंगे। शाही खानदान पर इतनी बड़ी विपत्ति कभी नहीं पड़ी, पर आज समय विजयी बादशाह की आज्ञा को शिरोधार्य करने के सिवा प्राण रक्षा का अन्य कोई उपाय नहीं था। बेगमों ने यह आज्ञा सुनी तो हतबुद्धि सी हो गई। सारे निवास में मातम सा छा गया। वह चहल पहल गायब हो गई। सैकड़ों हृदयों से इस सहायता याचक लोचना से देखा। किसी ने खुदा और रसूल का सुमरन किया। पर ऐसी एक महिला भी न थी जिसकी निगाहें कटार या तलवार की तरफ गई हो। इसमें कितनी ही बेगमों की नसों में राजपूतनिया का रक्त प्रवाहित होता। पर, पर इंद्रियलिप्सा ने जौहर की पुरानी आग ठंडी कर दी थी। सुख भोग की लालसा आत्म-सम्मान का सर्वनाश कर देती है। आपस में सलाह करके मर्यादा की रक्षा का कोई उपाय सोचने की मोहलत न थी। एक एक पल भाग्य का निर्णय कर रहा था, हताश का निर्णय कर रहा था। हताश होकर सभी लालपायों ने पापी के सम्मुख जाने का निश्चय किया। आंखों से आंसू जारी थे। आंसू सिंचित नेत्रों में सुरमा लगाया जा रहा था और शोक व्यवस्थित हृदय पर सुगंध का लेप किया जा रहा था। कोई केश सूंघती, कोई केश गूंथती, कोई मांगों में मोतियां पिरोती थी। एक भी ऐसी पक्के इरादे की स्त्री न थी जो ईश्वर पर अथवा अपनी टेक पर इस आज्ञा का उल्लंघन करने का साहस कर सके। एक घंटा भी न गुजर पाया कि बेगमात पूरे के पूरे आभूषण से जगमगाती, अपने मुख की कांति से बेले गुलाब की कलियों को लजाती, सुगंध की लपटें उठाती, छम छम करती हुई दीवाने खास में आकर नादिर शाह के सामने खड़ी हो गई। नादिर शाह ने एक बार कनखियों से परियों के इस दल को देखा और तब मसनद की टेक लगाकर लेट गया। अपनी तलवार और कटार सामने रख दी। एक क्षण में उनकी आंखें झपकने लगी। उसने एक अंगड़ाई ली और करवट बदल ली। जरा देर में उसके खर्राटों की आवाज़ सुनाई देने लगी। ऐसा जान पड़ा कि गहरी निंद्रा में मगन हो गया। आधे घंटे तक वह सोता रहा और बेगम ज्यों की त्यों सिर नीचा किए दीवार के चित्रों की भांति खड़ी रही। उनमें से दो एक महिलाएं तो जो ढीठ थी, घूंघट की ओट से नादिर शाह को भी देख रही थी और आपस में दबी जबान में कानाफूसी कर रही थी। कैसा भयंकर स्वरूप है, कितनी रणोन्नत आंखें हैं, कितना भारी शरीर, आदमी काहे को है, देव है। सहसा नादिर शाह की आंखें खुल गई। परियों का दल पूर्ववत खड़ा था। उसे जागते देखकर बेगमों ने सिर नीचे कर लिए और अंग समेटकर भेड़ों की भांति एक दूसरे से मिल गई। सबके दिल धड़क रहे थे कि अब यह जालिम नाचने गाने को कहेगा, तब कैसे होगा। खुदा इस जालिम से समझे, मगर नाच तो न जाएगा।
चाहे जान ही क्यों न जाए, इससे ज़्यादा जिल्लत अब न सही जाएगी। सहसा नादिर शाह कठोर शब्दों में बोला, ए खुदा की बंदियों, मैंने तुम्हारा इम्तिहान लेने के लिए बुलाया था और अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि तुम्हारी निस्बत मेरा जो गुमान था वह हर्फ ब हर्फ सच निकला। जब किसी कौम की औरत में गैरत नहीं रहती तो वह कौम मुर्दा हो जाती है। देखना चाहता था कि तुम लोगों में भी अभी कुछ गैरत बाकी है या नहीं, इसलिए मैंने तुम्हें यहाँ बुलाया था। मैं तुम्हारी बेहुरमती नहीं करना चाहता था। मैं इतना ऐश का बंदा नहीं हूँ, वरना आज भेड़ों के गल्ले चाहता होता, न इतना हवस परस्त हूँ, वरना आज फ़ारस में सरोद और सितार की तानें सुनाता होता, जिसका मज़ा मैं हिंदुस्तानी गाने से कहीं ज़्यादा उठा सकता हूँ। मुझे सिर्फ तुम्हारा इम्तिहान लेना था। मुझे यह देखकर सच मलाल हो रहा है कि तुम में गैरत का जौहर बाकी न रहा। क्या यह मुमकिन न था कि तुम मेरे हुक्म को पैरों तले कुचल देती? जब तुम यहाँ आ गई तो मैंने तुम्हें एक और मौका दिया। मैंने नींद का बहाना किया। क्या यह मुमकिन न था कि तुम में से कोई खुदा की बंदी इस कटार को उठाकर मेरे जिगर में चुभा देती? मैं कलाम पाक की कसम खाकर कहता हूँ कि तुम में से किसी को कटार पर हाथ रखते देखकर मुझे बेहद खुशी होती। मैं उन नाजुक हाथों के सामने गर्दन झुका देता, पर अफसोस कि आज तैमूरी ख़ानदान की एक बेटी भी यहाँ ऐसी नहीं निकली जो अपनी हरमुद बिगाड़ने पर हाथ उठाती। अब यह सल्तनत ज़िंदा नहीं रह सकती। इसकी हस्ती के दिन गिने हुए हैं। इसका निशान बहुत जल्द दुनिया से मिट जाएगा। तुम लोग जाओ और हो सके तो अब भी सल्तनत को बचाओ, वरना इसी तरह हवस की गुलामी करते हुए दुनिया से रुखसत हो जाएगी। दोस्तों, मेरी ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। तब तक के लिए आप लोगों का वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।